धर्म स्नेही प्यारे प्यारे भव्यात्माओं, हम सभी रयण सार ग्रंथ का वाचन यहाँ पर सुन रहे हैं। रयण सार ग्रंथ के माध्यम से हम अपने जीवन को वास्तविक में पहचानने की कोशिश कर रहे हैं। हमारा जीवन क्या है, कैसा हमारा जीवन है, किस प्रकार से हम जीवन जी रहे हैं, इसकी पहचान हम रयण सार ग्रंथ के माध्यम से समझ सकते हैं। क्योंकि बंधुओं, रयण सार ग्रंथ में कुंद कुंद स्वामी आचार्य महाराज की अनुकंपा, उनका उपकार कि हमें वास्तव में अपने से परिचय कराया है। इसलिए हम उस परिचय को देखते हुए एक एक गाथा में उन्होंने क्या विशेषता बताई है, एक एक गाथा पढ़ते जाओ बंधु, अपने आप हमारी दृष्टि स्वयं पर आ जाएगी। जब हम एक एक गाथा का मनोयोग से उसका उच्चारण करेंगे, उनके मने मनोभावों को समझेंगे, उनकी दी हुई शिक्षा को अगर हम वास्तविक में हृदय से पढ़ते हैं तो हमें अपने आप से परिचित हो जाता है। क्योंकि हमने बताया कि हम दुनिया का परिचय करते हैं लेकिन अपन स्वयं से अपरिचित रहते हैं। दुनिया के परिचय में हमने अपना समय बर्बाद किया। हे जीव, हे आत्मन, अगर एक बार अपने से परिचय कर लेते तो मुझे लगता है आपको इस दुनिया में नहीं भटकना पड़ता। उसको पाने के लिए प्रयास तो किया है, लेकिन स्वयं से परिचित होकर के अगर प्रयास कर लेते तो बंधु हमें सब कुछ मिल सकता था। लेकिन हमने प्रयास तो किया लेकिन स्वयं से अपरिचित होकर के नहीं। कुंद कुंद स्वामी कह रहे हैं, हे जीव, पहले अपने आप से परिचय करो, दूसरों का परिचय कब तक देते रहोगे? दूसरों का परिचय देते देते आज तक इस जीव का कभी कल्याण नहीं हो पाया। चिंतन करना, विचार करना कि हमने दूसरों का इतना परिचय दिया, कि आज तक हमारा जीवन का उत्थान नहीं हो पाया है। कम से कम है जीव, जब जागो तभी सवेरा, कम से कम अभी भी जागो और अपने आप से परिचय करो और इस संसार परिभ्रमण से छूटने का प्रयास करो। तो यहाँ पर विषय चल रहा है अभी मिथ्यात का। चलते हैं आगे, गाथा देखते हैं आचार्य महाराज क्या कह रहे हैं आगे का विषय। कहते हैं अब उपशम भाव से संबर और निर्जरा होती है। हमारे कर्मों की निर्जरा कैसे होगी, किस प्रकार से निर्जरा होती है, कैसे संबर होगा, उसके लिए क्या करना पड़ेगा। क्योंकि बंधुओं, जो कर्म किए हैं उसका तो भोगना ही पड़ेगा, लेकिन किस प्रकार से हम उस कर्मों को काट सकते हैं, कैसे हमारे कर्मों की निर्जरा होगी, कैसे हमारा संबर होगा। आज अपना यह विषय देखते हैं। तो चलते हैं, गाथा देखेंगे। पुवट्ठियम पुवट्ठियम खवई कम्मम पविसदु णो देई अणिणमम अहिणमम कम्मम इह परलोय महप्पम देहि देई तहा उपसमो भावो। पुविट्ठयं खवै कम्मं पविसदूणो देहि अहिणवं कम्मं इह परलोय महप्पं देई तहा उपसमो भावो। अभी पूरा अपन एक बार पूरी गाथा देखेंगे। पुविट्ठयं खवै कम्मं पविसदूणो देई अहिणवं कम्मं इह परलोय महप्पं देई तहा उपसमो भावो।
यहाँ कहते हैं आचार्य महाराज कह रहे हैं उपसमो यानी उपशम भावो यानी भाव पुविठ्यम यानी पूर्व स्थिति में कम्मम कर्म का क्षय खवई यानी क्षय करता है तथा अहिणयम यानी नवीन कम्मम कर्मों को पविसदु प्रविष्ट होने नो यानी नहीं देई यानी देता है तथा ए इस लोक में परलो यानी परलोक में महापम महात्म दे यानी देता प्रकट कर देता है। यहाँ पर आचार्य महाराज कह रहे हैं कि उपसम भाव क्या है। कहते हैं कि जो उपसम भाव पुरातन जो कर्म अनेक भवों के संचय कर रखे थे उन कर्मों का नाश कर देता है। उपसम भाव यानी कहते हैं जो हमने पूर्व में कर्म किए हैं, कर्म तो किए होंगे, ऐसा तो नहीं है कि बिना कर्म किए आप यहाँ पर आ गए हो। अच्छा किया कि बुरा किया, कर्म तो किया है, जो बुरे कर्म किए हैं, कहते हैं पूर्व में जो भी हमने कर्म संचय करके रखे थे उन कर्मों को अपनी त्याग तपस्या अपने ऐसे चर्या करता है कि वो नवीन उसके पूर्व भव में जो कर्म लगे हैं वह कर्मों का क्षय हो जाता है। ऐसे ही भगवान की भक्ति करता है, ऐसी आराधना करते हैं, ऐसे उठते हैं, बैठते हैं, चलते हैं, सोते हैं कि कहते हैं कि जो पूर्व में कर्म किए थे उनका क्षय तो हो जाता है, लेकिन एक विशेषता होती है कि नवीन कर्मों का आश्रय बंद नहीं होता है। लोग कहते हैं कि मेरे ऊपर ही ऐसा कर्म क्यों आता है, मेरा ही पाप कर्म क्यों आता है, सामने वाले का क्यों उदय में नहीं आता है। जी तुम अपने कर्म का फल तुमको मिलेगा, जो तुमने पूर्व में किया है वह तो उदय में आएगा ही आएगा। मैना सुंदरी है, मैना सुंदरी का नहीं, हाँ मैना सुंदरी का भी आता है उदाहरण पढ़ते हैं अपन, सीता का भी पढ़ते हैं, अंजना सती का भी उदाहरण पढ़ते हैं। अंजना सती को क्यों सास ने कलंक लगा करके निकाला था? क्योंकि उनने पूर्व में संचय ऐसे कर्म किए थे। क्या किया था कि बारह घड़ी के लिए जिन प्रतिमा को छिपा करके रख दिया था उसका कर्म ऐसा आया है, इतना कर्म उदय में, क्योंकि कर्म किसी को नहीं छोड़ता। ध्यान रखना, इधर अंधा कानून हो सकता है ही आत्मन, उधर अंधा कानून नहीं होता बंधु। लेकिन ध्यान रखना, ऊपर वाले के पास ऐसी कोई भी व्यवस्था नहीं है। जो तुम्हारी रिकॉर्डिंग हो रही है वह तो तुमको फल मिलना ही मिलना है। अगर गीत गाए हैं तो गीत सुनने मिलेंगे, और तुमने गाली दी है तुम्हें गाली ही मिलेंगी, गीत मिलने वाला सुनने नहीं मिल सकता। यही तो सीता ने कहा था कि हे कृतांत, तुम राम से बस इतना कह देना कि जित-, जिस लोक अपवाद के कारण से तुमने अपनी सीता को छोड़ा है, ऐसे लोक अपवाद के कहने पर कभी शाश्वत jain धर्म को मत छोड़ना। ओह, ओ आज की सीता होती, समझ गए ना, कोर्ट कचहरी पहुंच जाते, कहते हैं एक दूसरे के शत्रु बन जाते, खड़े हो जाते और कहते हैं कि मैंने ऐसा क्या किया था, और तो क्या पूरा बदला लेने के लिए ठीक है हम तलाक दे रहे हैं तो हमको इतना पैसा दो। आजकल यही तो चल रहा है, मुझे इतनी वेतन चाहिए अथवा इतना पैसा चाहिए, इतने महल चाहिए, इतने मेरे नाम जायदाद करो, यही तो होगा। लेकिन धन्य वह सीता, उसने तो कुछ नहीं मांगा था, लेकिन उन्होंने चिंतन किया था, वह भी मांग सकती थी, लेकिन सम्यक दृष्टि जीव था, वह जीव सम्यक दृष्टि था। उसने सोचा कि अपने अपने कर्म का फल है, कोई किसी को नहीं देता। उसको आ गई होगी याद, सामायिक पाठ में आ गए कि कहते हैं कि अमित गति आचार्य महाराज कहते हैं, अपने उपार्जित कर्म फल को जीव पाते हैं सभी, उसके सिवा कोई किसी को कुछ नहीं देता कभी। कि अपने उपार्जित कर्म फल को जीव पाते हैं सभी, कि मैंने अपने कर्म में पूर्व उपार्जित कर्म ही किया था, इसलिए मुझे आज भोगना पड़ रहा है, पता नहीं चलता।
अपन को याद नहीं है कि हमने कौन कौन से कर्म किए हैं। हंस हंस करके कर्म किए थे, लेकिन जब उदय में आता है तो रो रो करके काटते हैं। आचार्य महाराज इस गाथा में कह रहे हैं, उपशम वाला होता है, उपशम भाव वाला व्यक्ति होता है, वह पूर्व कर्म के संचय को क्षण भर में नष्ट कर देता है। और कैसी विशेषता होती है इसकी कि वह नवीन कर्मों का बंध नहीं करता। उन सीता ने नवीन कर्मों का बंध नहीं किया था, अपने आप से उन्होंने सोच लिया था कि कोई बात नहीं, हमने पूर्व में किया, वो आपने भी उनका चारित्र पढ़ा है कि सीता ने एक मुनिराज और एक आरिका माता जी को देख करके जब दोनों तत्व चर्चा कर रहे थे, बैठे हुए थे, को अकेले बैठे देख लिया था। मन में विचार आया था कि ये कैसे हैं, पति पत्नी जैसे लग रहे, शायद इनका संबंध गलत संबंध हो सकता है। हे सीता, इतना तुमने मन में विचार किया था, प्रदर्शन नहीं किया था, वचन से नहीं कहा था, किसी से काय से भी नहीं कहा था, लेकिन कर्म किसी को नहीं छोड़ते। भले तुम निर्दोष हो, लेकिन फिर भी तुमको कैसे निकाला गया? लोक कलंक लगा कर, लोक अपवाद के कारण से निकाला गया। इसलिए बंधु, कर्म सम्यक दृष्टि जीव साम्य भाव रखते हैं, लेकिन ऐसे साम्य भाव रखते हैं कि मुझे नवीन कर्मों का बंध ना हो। अब पाप कर्म का उदय आ गया, अब रो रहे हैं, हमारा ही पाप कर्म का उदय आता है। जब देखो हमारे ऊपर ऐसा होता है, हमारे ऊपर भगवान संकट देता है, भगवान भी किसी की नहीं सुनता, भगवान भी बड़े आदमियों की सुनते हैं, गुरु भी बड़े आदमियों को सुनते हैं, हम गरीबों को कौन पूछता है। ऐसे भाव आ गए। बड़े आदमियों को ये स्थान दिया जाता है, गरीबों को। अरे तुमने कभी गुरुओं के पास उसने इतनी पूर्व में भक्ति की थी, इतनी भक्ति की थी, इतनी भक्ति की थी, इतना दान पुण्य किया था, इतना दान पुण्य किया था, इतना यश लिखवा के आया है कि उसको यहाँ क्या तीन लोक में भी उसको सम्मान मिलेगा, जहां पहुंचेगा वहां सम्मान मिलेगा। आज तुमको दुत्कारा जा रहा है। क्यों दुत्कारते हैं लोग? क्योंकि वह पढ़ना एक बार कल्याण मंदिर स्तोत्र, उसमें सब आचार्य महाराज ने कहा है, हे भगवान, मैं आज जो तिरस्कार का भागी बना हूँ, जो मुझे तिरस्कार मिल रहा है, कोई मुझे सम्मान नहीं दे रहा है, इसका कारण यही है भगवान, मैंने आपकी भक्ति तो की है, लेकिन कभी मैंने भावों से आपकी भक्ति नहीं की। मैंने उन जिनवाणी को इन कानों से तो सुना है, लेकिन भाव पूर्वक कानों से नहीं सुना है। उस वाणी को सुन लिया लेकिन हृदय से नहीं सुना था। इसलिए हे प्रभु, कुमुद चंद्र आचार्य महाराज कह रहे हैं, इसलिए मैं तिरस्कार का भागी बना। कहते हैं उन मुनि राज की तरह बैठे हैं, सेन्नी खा रही है और वे अपने देह का उनका खाया जा रहा है, लेकिन वे अपने देह में बैठे हुए हैं। नहीं, मुझे अपने नवीन कर्मों का अच्छा है कि मेरे कर्म निकल जाएंगे। कभी भी हो बंधुओं, संकट आते हैं, विपत्ति आती है, तो साम्य भाव रखो और अपने कर्मों के ऐसे काम मत करो। रो करते कटना करना तो पड़ेगा, चाहे कैसे भी करो करना पड़ेगा, तुम्ही को सहन करना पड़ेगा। लेकिन कहते हैं रो के करोगे तो नवीन कर्मों का होगा और समता से सहन करोगे तो जो पूर्व कर्म है उनका संवर भी होगा और उससे निर्जरा भी होगी। समय अपना पूरा हुआ, अगली चर्चा कल करेंगे। जय बोलिए महावीर भगवान की।